हे दोस्तों, स्वागत है एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में। मेरे पास है lava blaze x 5G और आज के इसमें इसके फीचर्स के बारे में बात करेंगे। इस फोन में जहां हमें आउट ऑफ बॉक्स एंड्रॉइड 14 देखने को मिलता है, प्योर स्टॉक एंड्रॉइड पे ये फोन रन करता है, कोई भी ब्लूटवेयर यहाँ पर नहीं दिया गया है। कुछ एप्लीकेशन है जो कि मैंने इंस्टॉल किया हुआ है, एकदम क्लीन यूआई है, बट क्लीन यूआई होने के बावजूद यहाँ पर काफी सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। जी हाँ, स्टॉक एंड्रॉइड होने के बावजूद यहाँ पर काफी सारे फीचर दिए गए हैं जिनके बारे में इस वीडियो में बात करूंगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग टाइम, तो लेट्स गो। सो भाई सबसे पहले फीचर की बात करें तो यहाँ पर जो आपको कॉल रिकॉर्डिंग का भी फीचर देखने को मिल जाता है। आप देखिएगा यहाँ पर आपको दो डायलर देखने को मिलता है, जिसमें से एक डायलर आपका जो है इनका खुद का है लावा का, और दूसरा गूगल का है। आप चाहो तो यहाँ पर जो है गूगल का डायलर यूज कर सकते हो, बट यहाँ पर लावा का डायलर यूज कीजिएगा, इसको यूज डिफॉल्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर जो है किसी को भी अगर आप कॉल करते हो तो यहाँ पर इजीली आप कॉल रिकॉर्ड कर सकते हो, सामने वाले को बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा जी कॉल रिकॉर्ड हो रहा है। तो आप यहाँ पर जो है लावा वाला जो डायलर है उसको आप सिलेक्ट कर लीजिएगा, उसको यूज डिफॉल्ट कर लीजिएगा। नेक्स्ट भी बात करें तो इस फोन में हमें ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का फीचर देखने को मिल जाता है। स्टॉक एंड्रॉइड है फिर भी यहाँ पर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का फीचर दिया गया है, because यहाँ पर जो है एमोलेड डिस्प्ले दिया गया है। तो कैसे एक्टिवेट करना है, सिंपल है, आपको आ जाना है सेटिंग्स पे, उसके बाद यहाँ पर जो है डिस्प्ले वाले ऑप्शन में आ जाना है, और यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर जो है नीचे की तरफ ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जहां पर आप जो है अपने अकॉर्डिंग जो है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले सिलेक्ट कर सकते हो। डिस्प्ले मोड को यहाँ पर टाइमर वगैरह देना है, ऑलवेज यहाँ पर रखना है, तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर जो है कितनी देर तक शो करना है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को, वो भी जो है यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो। डिजिटल क्लॉक वगैरह चाहिए कि नहीं, वो भी आप यहाँ से एनेबल डिसेबल कर सकते हो। कलर वगैरह यहाँ पर चेंज वगैरह करना है तो वो भी आप यहाँ से जो है कर पाओगे इजीली अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइजेशन। यहाँ पर एज लाइटिंग का भी आपको इफेक्ट देखने को मिल जाता है डिस्प्ले में ही। बेसिकली यहाँ पर जो है पर्टिकुलर ऐप वगैरह में कोई भी नोटिफिकेशन वगैरह आता है आपको चाहिए वगैरह, तो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो ऐप को। जैसे कि व्हाट्सएप को अगर सेलेक्ट कर लो, फेसबुक को सिलेक्ट कर लो, उनके नोटिफिकेशन वगैरह आते हैं तो यहाँ पर आपको एज लाइट इफेक्ट देखने को मिलेगा कुछ इस तरीके का। आप अपने अकॉर्डिंग जो है कलर भी चूज कर सकते हो पर्टिकुलर ऐप के लिए। तो ये वाला काफी बढ़िया इफेक्ट यहाँ पर दिया गया है। नेक्स्ट यहाँ पर जो है लॉक स्क्रीन क्लॉक स्टाइल दिया गया है। यहाँ पर काफी सारे आपको क्लॉक स्टाइल देखने को मिल जाते हैं, जो भी आपको पसंद आता है आप सिंपली जो है उसको अलाउ दे सकते हो। और साथ साथ यहाँ पर जो है आप अपना खुद का जो है कोई भी मैसेज वगैरह जो है ड्रॉप कर सकते हो लॉक स्क्रीन में, बाई चांस गुम वगैरह हो जाता है तो ये आपको यहाँ पर जो है देखने को मिलता है। नेक्स्ट हमें चार्जिंग एनिमेशन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर देखिएगा आपको कुछ इस तरीके से चार्जिंग एनिमेशन देखने को मिल रहा है, आप चेंज कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। काफी सारे यहाँ पर जो है एनिमेशन आपको देखने को मिल जाते हैं, और या कुछ Xiaomi के, कुछ Oppo Vivo के मिलाकर यहाँ पर दिया गया है, जो कि अच्छा लगता है, कूल लगता है। मतलब स्टॉक एंड्रॉइड होने के बाद भी इतने सारे फीचर्स मिल जाते हैं, मतलब ये काफी बढ़िया बाकी मुझे लगता है। बाकी यहाँ पर आपको होम स्क्रीन सेटिंग्स देखने को मिलता है, इसके बारे में आएंगे थोड़ी देर बाद। उसके बाद यहाँ पर जो है लेफ्ट टू वेक का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इसको एनेबल कीजिएगा, लॉक है, फोन को उठाइएगा तो यहाँ पर वेकअप हो जाता है। स्क्रीन सेवर यहाँ पर मिल जाता है, स्क्रीन सेवर अगर आप लगाना चाहते हो तो वो लगा सकते हो, अपने अकॉर्डिंग जो है फोटोज वगैरह चूज करके भी लगा सकते हो, बट ये बैटरी ड्रेन करता है, काफी लोग लगाते हैं।
स्क्रीन रिफ्रेश रेट है, यहाँ पर 120 हर्ट्ज का है, 60 हर्ट्ज का है, तो आप अपने अकॉर्डिंग जो है सिलेक्ट करके रख सकते हो। ऑटो में जब इसको 120 हर्ट्ज चाहना होगा तब ले लेगा, जब 60 हर्ट्ज होगा तब ले लेगा। तो आप चाहो तो यहाँ पर चेंज भी कर सकते हो। 60 हर्ट्ज रखोगे तो थोड़ा बैटरी बचेगा। नेटवर्क स्पीड इसको एनेबल करोगे तो यहाँ पर जो आपको नेटवर्क स्पीड जो है शो होने लगेगा, कितना आपका नेटवर्क स्पीड आ रहा है। ऑटो रोटेट स्क्रीन है, यहाँ पर जो है कलर मोड देखने को मिल जाता है। बेसिकली यहाँ पर जो है आप अपने डिस्प्ले के कलर को जो है वाइब्रेंट रखना चाहते हैं, नॉर्मल रखना चाहते हैं, या फिर आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर जो है सेट करना चाहते हैं वार्म कूल में, तो वो आप सेट कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। उसके बाद हमें यहाँ पर टेक्स्ट साइज का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, सॉरी नाइट लाइट का ऑप्शन देखने को मिलता है। नाइट लाइट बेसिकली जो है ब्राउनी सा स्क्रीन हो जाता है ना, काफी लोग अंधेरे में रीडिंग वगैरह करते हैं, तो यहाँ पर जो है उनके लिए ये है, आंखों में जलन चुभन नहीं होगा। शेड्यूल भी चाहो तो अपने अकॉर्डिंग लगा सकते हो और अपने अकॉर्डिंग जो इंक्रीज डिक्रीज भी कर सकते हो, कितना ब्राउनिश जो है स्क्रीन रखना है। डार्क थीम यहाँ पर देखने को मिल जाता है। बेसिकली जो है एमोलेड डिस्प्ले है तो डार्क थीम बैटरी बहुत सेव करता है, डेफिनेटली इसका यूज कर सकते हो। डिस्प्ले टेक्स्ट एंड साइज का है, यहाँ पर साइज यहाँ पर बढ़ा सकते हो, यहाँ पर जो अपने according display size, front size, bold text वगैरह करना है और यहाँ पर कॉन्ट्रास्ट टेक्स्ट वगैरह करना है तो वो कर सकते हो, रीसेट भी कर सकते हो। उसके बाद हमें ऑटो ब्राइटनेस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ब्राइटनेस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर जो है हमें लॉक स्क्रीन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। लॉक स्क्रीन में यहाँ पर जो है आप टेक्स्ट वगैरह ऐड कर सकते हो, कंट्रोल वगैरह ये सब तो दिखाई दिया, टाइमर वगैरह देखने को मिलता है। बाकी यहाँ पर आ जाते हैं होम स्क्रीन सेटिंग्स की, तो यहाँ पर जो होम स्क्रीन सेटिंग्स आपको देखने को मिलता है वो आप होम स्क्रीन से भी ला सकते हो। आप कहीं पर भी खाली जगह प्रेस एंड होल्ड करते हो तो यहाँ पर आपको काफी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे कि विजिट्स, विजिट्स में आइएगा तो यहाँ पर काफी सारे आपको शॉर्टकट विजिट्स देखने को मिल जाते हैं जिन्हें आप होम स्क्रीन में अप्लाई कर सकते हो। जैसे कि मैंने क्लॉक को कर रखा है, इस तरीके से विजिट्स आप अप्लाई कर सकते हो और शॉर्टकट का डायरेक्ट मजा उठा सकते हो। इफेक्ट, यहाँ पर आपको काफी सारे इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं, आप चाहो तो यहाँ पर चेंज वगैरह कर सकते हो इफेक्ट अपने अकॉर्डिंग जो भी लगाना है। वॉलपेपर, वॉलपेपर में यहाँ पर काफी सारे वॉलपेपर है, आप यहाँ पर जो है चेंज वॉलपेपर पर क्लिक करोगे तो काफी सारे वॉलपेपर देखने को मिल जाते हैं। जो भी आपको पसंद आता है आप उसको क्लिक करके जो है यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर देखिए काफी सारे वॉलपेपर्स है, तो जो भी आपको अच्छा लगता है वो आप जो है अलाउ कर सकते हो। यही नहीं, आप यहाँ पर वॉलपेपर कलर्स को भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए काफी सारे यहाँ पर जो है आपको यूनिक कलर्स देखने को मिल जाते हैं। ये देखिए यहाँ पर जो है चेंज हो गया, मतलब यहाँ पर जो है अपने अकॉर्डिंग ये तीन कलर चेंज देखने को मिलेगा। नोटिफिकेशन पैनल में आप भी देखिएगा ये कलर है, अगर मैं ये वाला सिलेक्ट करता हूँ तो अब देखिएगा नोटिफिकेशन पैनल में जो है कलर चेंज हो गया। अब ये वाला मैं सिलेक्ट करता हूँ तो देखिए नोटिफिकेशन पैनल में कलर चेंज हो गया। ये वाला मैं ऐसे ही सिलेक्ट करूंगा, यहाँ पर देखिए नोटिफिकेशन पैनल में कलर चेंज हो गया। तो बेसिकली यहाँ पर जो है चेंज हो जाएगा कलर काफी सारे। साथ साथ यहाँ पर डार्क थीम आप यहाँ से भी कर सकते हो। बेसिक कलर, बेसिक कलर यानी कि यहाँ पर जो है टेक्स्ट के कलर आप जो है बेसिक रखना चाहते हो तो यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर कुछ इस तरीके से ये देखिए बेसिक कलर यहाँ पर हो गया। सारे जो कलर है वो एक ही हो जाएंगे, आपको अलग अलग कलर चूज करने की जरूरत नहीं। तो बेसिक में ये है और यहाँ पर वॉलपेपर कलर है, मतलब वॉलपेपर के हिसाब से यहाँ पर कलर जो है चूज करेगा। डार्क थीम दिखाई दिया था। थीम आइकॉन्स अगर आप देखोगे यहाँ पर जो है आइकॉन्स कैसे आपको दिख रहे हैं, नॉर्मल दिख रहे हैं। अगर यहाँ पर जो हम थीम आइकॉन कर देते हैं तो ये देखिए यहाँ पर जो आइकॉन है वो जो है चेंज हो गए, यहाँ पर आइकॉन के जो है कलर चेंज हो गए, थीम के अकॉर्डिंग हो गया। तो ये बीटा वर्जन में ये चाहो तो आप अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर जो है ग्रिड लाइन यानी कि पांच एप्लीकेशन कुछ इस तरीके से, पांच इस तरीके से, आप चाहो तो चार इंटू चार कर सकते हो, चार इंटू पाँच कर सकते हो, मतलब चार एप्लीकेशन कुछ इस तरीके से, इस तरीके से पांच, तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर जो है आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो वॉलपेपर में काफी सारे कस्टमाइज देखने को मिल जाते हैं। इस साइड स्वाइप कीजिएगा तो गूगल पेज देखने को मिलता है, इसको भी आप हटा सकते हो। सिंपल है, प्रेस एंड होल्ड कीजिएगा। होम स्क्रीन सेटिंग्स जो कि मैंने आपको वहां पर दिखाया था वही सेटिंग्स यहाँ पर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आकर आप यहाँ पर जो है कस्टमाइजेशन वगैरह, यहाँ पर जो है नोटिफिकेशन डॉटेड वगैरह, कोई भी नोटिफिकेशन वगैरह आता है तो उसके डॉटेड वगैरह को यहाँ से ऑफ कर सकते हो। जैसे कि कोई भी नोटिफिकेशन वगैरह आता है उस पर वन लिखा हुआ है, टू लिखा हुआ है, तो आप यहाँ से जो है डिसेबल कर सकते हो। और ये शो गूगल ऐप, इसको डिसेबल कर दो तो यहाँ पर जो गूगल पेज जो है आना बंद हो जाएगा। काफ़ी लोगों को वो पेज हटाना रहता है तो मैं पहले इसी को बता दिया। उसके बाद ऐड आइकॉन होम स्क्रीन, तो बेसिकली यहाँ पर जो है इसको डिसेबल कर दोगे तो जो भी आप प्ले स्टोर से एप्लीकेशन वगैरह इंस्टॉल करोगे वो होम स्क्रीन में नहीं आएगा। कस्टमाइजेशन आइकॉन, यहाँ पर आप जो आइकॉन को कस्टमाइज कर पाओगे। ये आइकॉन का जो इमेज है, क्रोम को अगर मैं यहाँ पर जो है किसी और से जो है रिप्लेस करना चाहूँगा तो ये मैंने क्रोम को जो है बीजीएमआई कर दिया। अब मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर, ये देखिए क्रोम का जो है बीजीएमआई हो गया, यहाँ पर जो है क्रोम था बीजीएमआई हो गया। बट मैं अगर इसको ओपन करूंगा तो क्रोम ऐप ओपन होगा। तो ये बेसिकली जो है हाइड ऐप नहीं दिया गया है, तो इस तरीके से आप जो है एप्लीकेशन को हाइड भी कर सकते हो। बाकी आप चाहो तो बाद में आकर जो है इसको ठीक भी कर पाओगे। और यही नहीं, आप यहाँ पर जो है चेंज कस्टमाइजेशन ऐप नेम भी कर सकते हो, मतलब नेम नेम भी चेंज कर सकते हो, बीजीएमआई डाल सकते हो क्रोम को। तो यार ये भी काफ़ी कमाल का है, मतलब आप चाहो तो बीजीएमआई को क्रोम कर दो, किसी को पता भी नहीं चलेगा। आइकॉन साइज यहाँ पर जो है कम ज़्यादा आप कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। डेस्कटॉप मोड दिया गया है, डेस्कटॉप मोड में बेसिकली सारे एप्लीकेशन आपके होम स्क्रीन में आ जाएंगे, ऐप ड्रॉइड आपका हट जाएगा। तो आप चाहो तो यहाँ पर ये वाला मोड एक्टिवेट कर सकते हो। बाकी यहाँ पर जो है वही फोल्डर में जो है three into three, four into four वही है, और ऐप नेम जो है हो गया। लॉक लेआउट, लेआउट को अगर आप लॉक करना चाहते हो, जैसे किसी भी एप्लीकेशन को हम हटा सकते हैं, या फिर यहाँ पर जो है प्रेस एंड होल्ड करेंगे तो यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस ओपन हो जाते हैं। जैसे कि डायरेक्टली मैं सब्सक्रिप्शन वाले जो है शॉर्ट्स में जा सकता हूँ, कहीं पर भी बिना ओपन किए कहीं पर भी जंप कर सकता हूँ। तो बेसिकली आप अगर जो है इसको एनेबल कर दोगे तो ये लेआउट को लॉक कर देगा। अब यहाँ पर जो है आप नहीं कर पाओगे, ना किसी को हटा पाओगे। तो ये बेसिकली इस तरीके से काम करता है। बाकी यहाँ पर जो है हमें होम स्क्रीन सेटिंग्स में कुछ खास देखने को नहीं मिलता है। नेक्स्ट की बात करें तो इस फोन में आपको काफ़ी सारे स्पेशल फंक्शंस देखने को मिल जाते हैं। इसके लिए आपको आना पड़ेगा सेटिंग्स पे, उसके बाद स्क्रॉल डाउन कीजिएगा और यहाँ पर जो है आपको नीचे की तरफ देखने को मिलता है स्पेशल फंक्शंस का ऑप्शन। इस पे आएगा तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे स्पेशल फंक्शन देखने को मिल जाता है, जैसे कि फ्लिप टू साइलेंट, जैसे ही कॉल आता है फ्लिप कीजिएगा साइलेंट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर स्मार्ट आंसर, इसको एनेबल कीजिएगा तो जैसे ही आप अपने फ़ोन को अपने कानों के सामने लीजिएगा ऑटोमेटिकली ये आंसर कर देगा। बट यहाँ पर जो है इन दोनों में से कोई एक ही एक्टिव रहेगा। अगर आप फ्लिप टू साइलेंट को एक्टिवेट करते हो तो स्मार्ट आंसर ऑफ हो जाएगा, स्मार्ट आंसर को करते हो तो फ्लिप टू साइलेंट ऑफ हो जाएगा। तो आप देख लीजिएगा। बाकी एंटी फ्लिकरिंग टच मोड देखने को मिल जाता है। बेसिकली यहाँ पर जो है साइड्स कॉर्नर वगैरह में जो है हमें टच इफेक्ट जो है मिल जाता है, कभी कभार ऐसे टच हो जाता है, तो इसको एनेबल कीजिएगा तो यहाँ पर जो टच है वो आपका जो है और थोड़ा अच्छा हो जाएगा। यहाँ पर साइड्स के टच वगैरह जो है अनवांटेड टच वगैरह वो नहीं होगा। उसके बाद हमें swipe down to lock screen का ऑप्शन देखने को मिल जाता है नोटिफिकेशन ड्रॉयर का, आप जो है इसको ऑफ भी कर सकते हो। वेकअप स्क्रीन वगैरह का यहाँ पर जो है नोटिफिकेशन वगैरह रिसीव आता है तो यहाँ पर इसको एनेबल करोगे तो वेकअप हो जाएगा, बट इसको एनेबल मत करो तो ही अच्छा है। नेक्स्ट हमें देखने को मिल जाता है सेंसर, यहाँ पर जो है कोलैबोरेशन वगैरह इसको माई करो। ऐप क्लोन देखने को मिल जाता है जहाँ पर आप एप्लीकेशन वगैरह क्लोन कर सकते हो। सोशल मीडिया एप्लीकेशन ये क्लोन करता है, जैसे कि फेसबुक हो गया, अमेजन हो गया, तो इसमें क्लोनिंग ऐप का आपको फीचर देखने को मिल जाता है। Double click to wake up turn off turn screen का ऑप्शन मिल जाता है, इसको एनेबल कीजिएगा तो लॉक स्क्रीन में आप डबल टैप करके जो है वेकअप कर सकते हैं, डबल टैप करके ऑफ कर सकते हैं। ये वाला फीचर आपको यहाँ पर जो है लॉक स्क्रीन में देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। उसके बाद हमें देखने को मिल जाता है साइड एप्लीकेशन बार का, इसको एनेबल करोगे तो साइड से आपको जो है एप्लीकेशन बार देखने को मिल जाता है, जो कि आप अपने अकॉर्डिंग जो है एडिट कर सकते हो। यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे एप्लीकेशन है जो भी आप यहाँ पर जो है करना चाहते हो ऐड कर सकते हो और डायरेक्टली यहाँ पर यूज़ कर सकते हो, शॉर्टकट का मजा ले सकते हो, तो इसको भी चाहो तो एनेबल कर सकते हो। एंटी थिफ्ट अलार्म का ऑप्शन देखने को मिलता है, कमाल का फीचर दिया गया है यार इसमें। बेसिकली हम सभी जो है ट्रेन वगैरह में सफ़र करते हैं तो यहाँ पर जो है अपने फ़ोन को चार्ज लगाकर कभी कभार झपकी ले लेते हैं और कोई चोरी करके निकल जाता है, बट आप इसको अगर एनेबल कर देते हो तो यहाँ पर जो है आपका सब सिक्योर हो जाएगा। हेडफोन वगैरह यहाँ पर पावर शटडाउन को भी एनेबल कर सकते हो, जिससे यहाँ पर जो है अगर आपका जो है कोई भी पावर शटडाउन करने की कोशिश करेगा बिना पैटर्न के कर नहीं पाएगा, तब तक ये पै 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 बजते रहेगा। और यहाँ पर चार्जिंग कोई भी डिस्कनेक्ट करेगा पै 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 बिना यहाँ पर जो है पासवर्ड दिए नहीं बंद होगा। तो ये वाला फीचर मुझे कमाल का लगा यार। ये पहले जो है इन्फिनिक्स वगैरह में आते थे, बट यहाँ पर जो है लावा ने कमाल कर दिया, मतलब स्टॉक एंड्रॉयड में ऐसे फीचर दिए हुए हैं, तो काफ़ी कमाल के फीचर यहाँ पर जो है दिया गया है। आप चाहो तो डेफिनेटली यहाँ पर जो है इसको एनेबल कर सकते हो और ये काफ़ी काम में भी आता है। देन हमें ऐप लॉक देखने को मिल जाता है, आप जो है एप्लीकेशन वगैरह को लॉक कर सकते हो। ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छा लगा। ये स्टॉक एंड्रॉयड होने के बावजूद यहाँ पर जो है ऐप लॉक दिया गया है और यहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंग जो है पैटर्न वगैरह या फिर डिजिटल पासवर्ड वगैरह जो है सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर जैसे कि मैं कर रहा हूँ, ये मैंने कर दिया, अमेज़न को मैंने लॉक कर दिया और ये अमेज़न जो है लॉक हो गया है। और इसके ऐप लॉक में यहाँ पर सेटअप वगैरह भी कर सकता हूँ, यहाँ पर जो है फिंगरप्रिंट वगैरह यूज़ करना है तो ये भी मैं कर सकता हूँ। अब यहाँ पर जैसे ही मैं अमेज़न को ओपन करने की कोशिश करूँगा तो यहाँ पर जो है फिंगरप्रिंट मांगेगा, देने के बाद यहाँ पर अनलॉक होगा। मिनिमाइज़ किया, और यहाँ पर अमेजोन को फिर से ओपन किया, यहाँ पर देखिए हर बार ये जो है पासवर्ड मांग रहा है। ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छा लगा, हर बार ऐसे हर कंपनी को करना चाहिए क्योंकि ये सेफ्टी के लिए रहता है। जैसे हम मिनिमाइज कर दें यहाँ पर जो है हमको पासवर्ड देना पड़े, क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो है हम लोग कभी कभार मिनिमाइज करके जो ऐप को रख देते हैं और कोई ले लेता है तो वहाँ पर यूज़ कर सकता है। तो ये वाला ऐप लॉक वाला फीचर मुझे काफ़ी कमाल का लगा। तो डेफिनेटली यहाँ पर आप ऐप लॉक को यहाँ से जो एनेबल वगैरह कर पाओगे और काफ़ी कमाल का ऐप लॉक दिया गया है। एंटी पेनिंग वगैरह यहाँ पर दिया है, तो बेसिकली यहाँ पर अगर आप जो है कहीं पब्लिक बूथ पे जो है चैट वगैरह कर रहे हो, कुछ सीक्रेट है तो आप यहाँ पर कर सकते हो। यहाँ पर देखिए किसी को नहीं दिख रहा है, सिर्फ मैं देख पा रहा हूँ, और कोई यहाँ पर वीडियो रिकॉर्ड करता है तो उसको भी नहीं दिखेगा, और साइड से तो एकदम बिल्कुल विजिबल नहीं है, सिर्फ सामने से विजिबल है। तो आप जो है इसका इस्तेमाल कर सकते हो मेट्रो वगैरह में चैटिंग वगैरह करने के लिए। रैम एक्सपेंड कर सकते हो, यहाँ पर आठ जी बी का रैम है, आप चाहो तो और आठ जी बी जो है बढ़ा सकते हो। अगर आपके पास छः जी बी वाला वेरिएंट है तो छः जी बी बढ़ा सकते हो, चार जी बी है तो वहाँ पर दो जी बी, चार जी बी, एक जी बी बढ़ा सकते हो। तो जो रैम वेरिएंट आपने लिया होगा उस हिसाब से यहाँ पर रैम का एक्सपेंडेबल का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। नेक्स्ट की बात करें तो सीधा चलते हैं इसके सेटिंग ऑप्शन में ही, और यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिलते हैं, कुछ ना कुछ फीचर्स सारे ऑप्शन में आपको देखने को मिल जाता है। वाईफाई में वाईफाई से रिलेटेड यहाँ पर सारे इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाते हैं। नेटवर्क एंड यहाँ पर इंटरनेट से related option network and internet में मिल जाता है। कनेक्टेड डिवाइस में आएगा तो यहाँ पर जो है ब्लूटूथ वगैरह पेयरिंग वगैरह ये सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाता है। ऐप में आएगा तो यहाँ पर जो है ऐप वगैरह के सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर जो है आप ऐप वगैरह को जो है डायरेक्टली सिलेक्ट करके यहाँ पर स्टोरेज वगैरह को जो है क्लियर कर सकते हैं। क्लियर स्टोरेज क्लियर कैसे वगैरह यहाँ पर जो है ऑप्शन देखने को मिल जाता है। उसके बाद यहाँ में देखने को मिल जाता है नोटशन। नोटशन में आएगा तो नोटशन हिस्ट्री को एनेबल कर सकते हैं, जिससे अगर कोई भी नोटशन वगैरह आता है उसको जो है स्वाइप कर देते हैं तो वो आपके हिस्ट्री में आकर सेव हो जाएगा। गलती से अगर स्वाइप हो जाता है तो इसको चाहो तो एनेबल कर सकते हो। बाकी ऐप नोटशन वगैरह यहाँ पर बबल वगैरह नोटशन के नॉर्मली यहाँ पर डू नॉट डिस्टर्ब वगैरह दिया गया, जो कि मेरा फेवरेट ऑप्शन है क्योंकि मैं इसको यूज़ करता हूँ। जनरली हम जो है फ़ोन को साइलेंट करके अनसाइलेंट करना भूल जाते हैं, और काफ़ी बार यहाँ पर जो है मैं वीडियो बनाता हूँ तो फ़ोन जो है साइलेंट ही रह जाता है और मम्मी पापा बहुत जन फ़ोन करते हैं, नहीं यहाँ पर जो है कॉल रिसीव कर पाता हूँ। इमरजेंसी में जो है यहाँ पर कॉल वगैरह छूटने का डर रहता है, तो मैं इसको करके रखता हूँ, जिसे मम्मी पापा वाइफ को जो है एनेबल करके रखता हूँ। उनके कॉल वगैरह आते हैं या फिर कोई इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन के नोटिफिकेशन वगैरह आते हैं तो वो आते हैं, बाकी जो है अनवांटेड कॉल वगैरह नहीं आता है। तो ये वाला काफ़ी बढ़िया फीचर है, आप अपने अकॉर्डिंग शेड्यूल वगैरह करके जो है इसको एनेबल कर सकते हो। फ्लैश नोटिफिकेशन वगैरह इसको डिसेबल करके रखो, वायरलेस इमरजेंसी अलर्ट वगैरह ये सब डिसेबल ही रखो, आ, ये सब नॉर्मल है, आपको ये सब जो है उतना ज़्यादा खास फर्क नहीं पड़ता। बैटरी यहाँ पर बैटरी यहाँ पर सेवर वगैरह ये सब देखने को मिल जाता है, परसेंटेज यहाँ पर एनेबल वगैरह कर सकते हो। स्टोरेज यहाँ पर स्टोरेज के बारे में सारे इन्फॉर्मेशन वगैरह देख सकते हो, यहाँ पर जो है बीन में कितना स्टोरेज वगैरह है और फ्री स्पेस कितना वगैरह है वो देख सकते हो। साउंड एंड वाइब्रेशन, यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन से रिलेटेड सारे कस्टमाइजेशन यहीं पर ही आपको देखने को मिल जाते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर कस्टमाइज वगैरह कर सकते हो। मीडिया यहाँ पर जो है प्लेबैक का भी कस्टमाइजेशन वगैरह दिया गया है।
डिस्प्ले मैंने बता ही दिया था। एक्सेसिबिलिटी की बात करें तो यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी वगैरह, मेन्यू वगैरह, यहाँ पर जो है लाइव कैप्शन वगैरह, यहाँ पर ऑडियो एडजस्टमेंट वगैरह ये सब देखने को मिल जाता है। डिस्प्ले साइज वगैरह, टेक्स्ट कलर वगैरह ये सब देखने को मिलता है। उसके बाद यहाँ पर स्पेशल फंक्शंस जो कि मैंने पहले ही बता दिया था। सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में बात करें तो यहाँ पर ऐप सिक्योरिटी वगैरह, यहाँ पर जो है मोर सिक्योरिटी में जाएगा तो यहाँ पर ऐप लॉक वगैरह देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर ऐप पिनिंग दिया गया है जो कि मेरा फेवरेट ऑप्शन है। जनरली मैं जो है यहाँ पर बच्चों को जब भी फ़ोन देता हूँ ना यूट्यूब वगैरह लगाकर, तो उनके ऐप पिन करके देता हूँ, जिससे यहाँ पर जो है क्या होता है ना, वो जो है उस ऐप पे ही रहते हैं। यहाँ पर मैंने क्लिक किया और ये पिन मैंने कर दिया और यहाँ पर गॉट it किया। अब यहाँ पर देखिए नोटिफिकेशन पैनल नीचे नहीं आएगा, सिर्फ यूट्यूब भी यूज़ कर पाएंगे। एग्जिट करने के लिए इन दोनों को एक साथ प्रेस करेंगे, फ़ोन लॉक होगा, पासवर्ड दीजिएगा तब जाकर कहीं एग्जिट होगा। तो ऐप पिनिंग वाला फीचर कमाल का है, डेफिनेटली आप इसको ट्राई कर सकते हो। यही नहीं, यहाँ पर आपको स्प्लिट स्क्रीन वगैरह का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं स्प्लिट स्क्रीन भी आप कर सकते हो, एक साथ दो स्क्रीन का मजा उठा सकते हो। तो ये सारे फीचर आपको जो है देखने को मिलते हैं यहाँ पर, तो काफ़ी अच्छी बात है। बाकी यहाँ पर जो है और बात करें लोकेशन वगैरह, सेफ्टी इमरजेंसी, पासवर्ड वगैरह, डिजिटल वेलबींग, जो भी सारा दिन आपने फ़ोन को यूज़ किया होगा उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर जो आपको बता देगा। उसके बाद यहाँ पर जो है गूगल, यहाँ पर जो है आपका सर्विस वगैरह रहता है। डूरा स्पीड, मतलब यहाँ पर जो है आपको स्पीड चाहिए, परफॉर्मेंस चाहिए किसी भी पर्टिकुलर एप्लीकेशन में, तो यहाँ से एनेबल कर सकते हो। वो जो है स्पीड को कैप्चर कर लेगा और वो और भी अच्छे से वर्क करेगा। तो ये काफ़ी बढ़िया है। वो जो इंटरनेट है ना, सारा इंटरनेट उसी पे जो है फोकस रहेगा। स्मार्ट टच दिया गया है, यहाँ पर जो है इसको एनेबल करोगे तो एक टच बॉल आ जाएगा, जिसको प्रेस करके आप यहाँ पर जो है सिंगल क्लिक पे जो है बैक हो सकते हो, डबल क्लिक पे होम हो सकते हो, लॉन्ग प्रेस पे जो है लॉक स्क्रीन कर सकते हो, और आप चाहो तो यहाँ पर मेन्यू भी ला सकते हो। क्लिक करो, यहाँ पर जो है सेटिंग्स, लॉक, यहाँ पर जो है रिसेंट ऐप, होम वगैरह, तो आप अपने अकॉर्डिंग इसको कस्टमाइज भी कर सकते हो। यहाँ पर देखिए स्क्रीनशॉट वगैरह करना है तो आप अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज कर सकते हो और अपने अकॉर्डिंग जो भी चाहिए वो आप सिलेक्ट कर सकते हो। सिस्टम सिस्टम में आएगा तो यहाँ पर जो है कीबोर्ड वगैरह, लैंग्वेज, यहाँ पर जेसस दिया गया है। अगर आपको यहाँ पर जो है ये नेविगेशन बार नहीं चाहिए तो आप जो है जेसस वगैरह लगा सकते हो। यहाँ से जो है जेसस को सिलेक्ट कर लो और ये आपका जेसस आ गया। और जेसस में आपको जो है नेविगेशन को हाइड करना है तो ये भी हाइड कर सकते हो। यहाँ पर सिंपली देखिएगा जो नेविगेशन आएगा, अगर मैं इसको एनेबल करता हूँ तो ये नेविगेशन आता है, इसको मैं हाइड कर देता हूँ तो ये हाइड हो जाता है। तो ये भी आप कर सकते हो। यहाँ पर जो ईजिली आप इसको कंट्रोल में ले सकते हो। उसके बाद हमें देखने को मिल जाता है वन हैंड मोड का, यहाँ पर press to hold power button का। यहाँ पर जो है पावर बटन से जनरली हम लोग जब भी जो है फ़ोन को स्विच ऑफ करने की कोशिश करते हैं तो यहाँ पर गूगल असिस्टेंट आ जाता है। तो सिंपली आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर प्रेस पावर बटन को कर सकते हो, जिससे यहाँ पर जो आपका पावर बटन जो है पावर बटन की तरह काम करेगा, ना कि गूगल असिस्टेंट की तरह। तो यहाँ पर जेसस में आकर आप यहाँ पर जो है नेविगेशन में जाकर यहाँ पर जो है press and hold power button को, जेसस में आकर press and hold power button को चेंज कर सकते हो। Three finger screenshot, three finger screenshot आप कुछ इस तरीके से ले सकते हो यहाँ पर, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। यहाँ पर थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट लीजिए, कुछ इस तरीके से। और लॉन्ग स्क्रीनशॉट वगैरह यहाँ पर जो है नहीं होता है। नॉर्मल स्क्रीनशॉट में आप जो यहाँ पर काफ़ी सारे कस्टमाइजेशन वगैरह कर सकते हो, ये देख पा रहे होंगे। तो आप अपने अकॉर्डिंग स्क्रीन यहाँ पर जो है शॉर्ट वगैरह में कस्टमाइज कर सकते हो। डेट एंड टाइम वगैरह है, बैकअप वगैरह है, सिस्टम अपडेट्स, जो भी सिस्टम अपडेट आएगा यहीं पर ही आपको देखने को मिल जाता है। मल्टीपल यूज़र, यहाँ पर जो है आप एक से ज़्यादा यूज़र जो है ऐड कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर मेरा है, आप यहाँ पर जो है दूसरा यूज़र ऐड करना चाहते हो तो यहाँ पर अलाउ दे देना, सेकंड यूज़र ऐड हो जाएगा। यहाँ पर जो है कुछ प्रोसेस होता है जिसको फॉलो कीजिएगा। रीसेट ऑप्शन, यहाँ पर अगर कोई भी फ़ोन में डिफ़ॉल्ट होता है, जैसे कि वाईफाई में, नेटवर्क सेटिंग्स में, तो यहाँ पर वाईफाई, ब्लूटूथ, नेटवर्क सेटिंग्स, इनको आप अलग से जो है रीसेट कर सकते हो। बाकी यहाँ पर जो है पूरा रीसेट करना है तो erase all data factory reset हो जाएगा, तो ये आप यहाँ पर जो है रीसेट कर सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पर बात करें गेमिंग की, तो यहाँ पर जो है आपको कुछ अच्छे एप्लीकेशंस वगैरह भी देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि यहाँ पर जो है साउंड रिकॉर्डिंग का आपको एप्लीकेशन देखने को मिल जाता है। एफएम रेडियो यहाँ पर इनबिल्ट दिया गया है, आपको बस जो है 3.5 जैक के साथ वो जो सी टाइप वाला केबल दिया गया उसको कनेक्ट करना पड़ेगा, तब एफएम रेडियो यहाँ पर चलेगा। और सबसे अच्छी बात यहाँ पर जो है गेमिंग मोड दिया गया है, यहाँ पर गेमिंग बूस्ट मोड बोला जाए तो दिया गया है, ये देख पा रहे हैं बूस्टर, गेमिंग बूस्टर। यहाँ पर आप जो है गेम को ऐड कर सकते हो, जैसे कि बीजीएमआई को मैंने ऐड किया, यहाँ पर ऐड किया। उसके बाद यहाँ पर जो है आप अपने अकॉर्डिंग जो है सेटिंग्स कर सकते हो। यहाँ पर जैसे कि मैंने यहाँ पर गेम स्क्रीन को ऐड कर दिया, स्लाइड बार में क्या क्या लाना है, गेम स्लाइड बार लाना है कि नहीं, यहाँ पर जो है डिस्प्ले वगैरह जो ऑप्टिमाइज रखना है कि नहीं, परफॉर्मेंस में आपको क्या क्या चाहिए, परफॉर्मेंस ऑप्टिमाइज चाहिए कि नहीं, इनहेंस चाहिए कि नहीं, यहाँ पर जो है डू नॉट डिस्टर्ब में आपको रिजेक्ट कॉल वगैरह ये सब भी यहाँ से जो आप डायरेक्टली कर सकते हो, पाम से रिजेक्ट कॉल कर सकते हो, तो ये सब एक्टिवेट कर सकते हो। अब हम यहाँ पर आते हैं, डायरेक्ट गेम को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने स्टार्ट किया और साइड से देखिएगा यहाँ पर जो है एक स्लाइड बार आ गया। अब देखिएगा यहाँ पर जो है बैकग्राउंड कॉल वगैरह यहाँ पर जो है आप रिसीव कर सकते हो, रिजेक्ट कर सकते हो, स्क्रीन रिकॉर्ड कर सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो, मेमोरी क्लीन कर सकते हो, गेम को प्रोजेक्ट कर सकते हो किसी और स्क्रीन में, टर्न ऑफ स्क्रीन कर सकते हो, यहाँ पर सेटिंग्स वगैरह को चेंज करना है वो कर सकते हो। तो इतने सारे कस्टमाइजेशन आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं जिनको आप कर पाओगे। यही नहीं, फोन में जो आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग का भी फीचर देखने को मिलता है। यहाँ पर जो आप नोटिफिकेशन पैनल को नीचे करोगे, यहाँ पर आओगे और यहाँ पर एडिट पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर जो अलग के स्क्रीन रिकॉर्डिंग का जो है आपको ये मिल जाता है, शॉर्टकट मिल जाता है, जिससे आप जो स्क्रीन वगैरह रिकॉर्ड कर पाओगे। यहाँ पर जो ये देखिए स्क्रीन रिकॉर्डिंग, इसको बस यहाँ पर ड्रैग करके लाना है और यहाँ पर जो है अब आप जो स्क्रीन को रिकॉर्ड कर सकते हो। ये देखिए यहाँ पर आप जो है अपने अकॉर्डिंग जो है माइक वगैरह को अलाउ देना है कि नहीं, डिवाइस ऑडियो या फिर यहाँ पर बोथ देना है, यहाँ पर दोनों का ऑडियो आप जो है दे सकते हो। और यहाँ पर टच वगैरह शो करना है कि नहीं वो भी आप एनेबल कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर जो है जैसे आप रिकॉर्डिंग स्टार्ट करोगे यहाँ पर जो है आपका रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगा। ये अब जो है रिकॉर्डिंग हो रहा है, यहाँ पर जो भी मैं बोल रहा हूँ वो आराम से रिकॉर्ड कर रहा है, जो भी मैं खोल रहा हूँ वो सब कुछ यहाँ पर जो है रिकॉर्ड हो रहा है। और मैं यहाँ पर जो है सिंपली नोटिफिकेशन पैनल को नीचे करूँगा, स्टॉप करूँगा और रिकॉर्डिंग यहाँ पर स्टॉप हो जाएगा और यहाँ पर जो है आपको रिकॉर्डिंग देखने को मिल जाएगा।
जो है रिकॉर्डिंग हो रहा है, यहाँ पर जो भी मैं बोल रहा हूँ वो आराम से रिकॉर्ड कर रहा है, जो भी मैं खोल रहा हूँ वो सब कुछ यहाँ पर जो है रिकॉर्ड हो रहा है। और मैं यहाँ पर जो है सिंपली तो देख पाएंगे यहाँ पर जो कुछ इस तरीके से आप जो है रिकॉर्ड वगैरह कर सकते हो। सो फ्रेंड्स आई होप आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा। इससे रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन कोई भी क्वेरी हो नीचे कमेंट में कमेंट कर सकते हैं, मैं डेफिनेटली रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। बाकी इससे रिगार्डिंग बहुत सारे वीडियोस आने वाले हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बहुत सारे वीडियो ऑलरेडी आ चुके होंगे, आई बटन पे लिंक मिल जाएगा, जाकर चेक कर सकते हैं। बाकी चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा क्योंकि मैं इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो लाने की कोशिश करता हूँ। तो प्लीज लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कीजिएगा। बाकी मिलता है आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में एक और नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय और यूं हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और बने रहिए Rj Technicals के साथ।